93.5 Red FM पे New York Radio Festival 2015 का Best Innovation and Best Narration कैटेगरी में awarded शो एक कहानी हैसी भी Season 3 प्रवीन के साथ सुबह सुबह मनीश की नींद खोली जब उसका Mobile Phone बजा Phone उठाया तो किसी दीपक का Phone था जिसने Phone के उठते के साथ ही कहा मैंने पेपर में एड देखा कि आपको किरायदार चाहिए मैं और मेरा भाई दरसल फ्लैट ढून रहे है उसने फ्लैट का एड पेपर में देख कर Phone किया था मनीश ने बताया कि वो करीबन 6 महीने से रह रहा है यहां और मकान मालिक बाहर रहते हैं उसी के ब्रोकर ने बाकी के दोनों कमरों के लिए एड दिया है सारी बातचीत हो जाने के बाद दीपक अपने भाई प्रतीक को लेकर आया फ्लैट अच्छा लगा तो ब्रोकर को पेमिन भी कर दिया और अपने भाई प्रतीक के साथ शिफ्ट हो गया अपने इस नए घर में मनीश अपने काम में दो तिन दिन बहुत बिजी था इसलिए दोनों से ठीक से बातचीत भी नहीं हुई उस शाम मनीश जल्दी लोट आया दीपक अप्रतीक के हसने बोलने की अवाज सत्रवे माले के उनके फ्लैट की बालकनी से आ रही थी बालकनी बिलकुल कोने में थी और दर्वासा बंद कर दो तो बाहर की आवाजें करीब करीब ना के बराबर ही सुनाई देती थी मनीश बालकनी में पहुँचा और आधा शेहर आँखों के सामने जगमगाता हुआ दिखाई दिया हाई हेलो हुई तो कुछ देर काम, पढ़ाई, आफिस और जिन्दगी के बारे में बाते होती रही जान पहचान से दोस्ती बनी प्रतीक को याद आया कि उसका मुबाईल तो अंदर रह गया था वो फोन लेने अंदर गया दिपक ने देखा कि मनीश के पास ग्लास नहीं है तो वो उसके लिए ग्लास ली ने अंदर आया और अंदर आते ही दोनों भाईयों ने दर्वाजा बंद कर दिया और हसने लगे कि मनीश डर जाएगा उसको बंद रखते हैं भार जब तक घबरा के रोने न लगे लेकिन मनीश ने तो शायद ध्यान भी नहीं दिया उसकी कोई आवाज भी नहीं सुनाई दे रही थी देपक प्रतीक ने दर्वाजा खोला तो देखा बैलकनी पूरी तरह से खाली पड़ी थी दोनों ने तुनंत नीचे जहाग कर देखा बनीश कहीं भी नहीं था बैलकनी से उपर ये नीचे सत्रवे माले से कोई कहा गायब हो सकता है आसमान निगल गया यह जमीन खा गए बनीश कहीं नहीं था दोनों भाई प्रतीक और दीपक माथे पर हाथ रखे बैलकनी के दर्वाजे को बंद करते हुए जब ट्रॉन रूम में आए तो वहाँ का नजारा देखते ही वो बुरी तरह खबरा गए और पसीना पहुँचते हुए एक दूसरे को देखते हुए बोले मनीश तू यहाँ कैसे आया तू तो भी बैलकरी में था मनीश ने यह सवाल सुनकर हसते ही वह कहा अरे कितनी पी लिया भाई तुम लोगोंने ओफिस से आया हूँ अभी चलो यार एक आद मुझे भी पिलाओ दीपक और प्रतीक का चेहरा इस वक्त देखने लायक था दोनों कुछ बोल ही नहीं पाए मनीश को लेकर बैलकनी में गए सबने एक ट्रिंक बनाए और पीनी शुरू की तो मनीश ने कहा तुम लोग पियो मैं दो मिलिट में ना हाथ मुध होकर के वापस आता हूँ दीपक भी थोड़ी आईस और ठंडा पानी लेने पीछे पीछे आया और आईस और पानी लेकर वापस दर्वाजे पर आया तो देखा मनीश बैलकनी के दर्वाजे को बंद करके हलके से हस रहा था दीपक ने उससे कहा क्या कर रहे तू ये दर्वाजा रोक कर क्यों खड़ा है प्रतीक तो बहार है ना मनीश ने एकदम से पलट कर अजीब सी दर्वनी मुस्कराहट चेहरे पर लिए हुए कहा अभी जब तुम दोनों ने मुझे बंद कर दिया था तब तो बड़ी हसी आ रही थी अपना भाई बंदुआ तो बहुत दिक्कत हो रही है मनीश की बात सुनकर दीपक बिल्कुल हाथ में पकड़ी बर्फ की तरह जम गया और उसने हकलाते हुए कहा पर तू तू तो बोला कि तू अभी ऑफिस से आया मनीश जोर से हसा और उसने दीपक से कहा अरे मजा कर रहा था यार तू तो ढरी गया चल परतीक को बला ले अंदर ही बैठते हैं परतीक को बैलकनी से बलाकर तीनो अंदर आही रहे थे जब पीछे से बैलकनी का खोला दर्वासा अपने आम सोर की आवास के साथ बंध हुआ और किसी के रोने की आवास तीनों को साफ साफ सुनाई देने लगी दर्वासा धीरे से खोल कर बाहर चांका तो दिल में खबराहत भरी थी पता नहीं क्या देखे था लेकिन दर्वासा खोलते ही तीनों में देखा बाहर कोई नहीं था तीनों अंदर वापस आएं इसके बाद और कुछ नहीं हुआ अगली सुबर मनीश जल्दी ऑफिस चला गया और शाम को लोटा तो दीपक और प्रतीक अपने कमरी में ही थे मनीश फ्रेश होकर आया और दर्वाजे से ही बोला अरे तुम दोनों कभी तो कमरे से निकलो तुम दोनों के अलावा भी लोग हैं दुनिया में दोनों हसे और वापस अपनी बातों में लग गए मनीश नहाद होकर टीवी आउन करके बैठा कि सुकून से थोड़ा टीवी देखेगा और उसके बाद खाना खा कर सो जाएगा टीवी पे कुछ अच्छा नहीं दिखा तो गाने ही चला कर बैठ गया बैठे बैठे गाना सुनते सुनते अचानः टीवी पर आता गाना रुग गया और मनीश का सोफा सोड सोड से हिला और किसी ने सोफे को पीछे घसीटा मनीश हरबला कर सोफे से उचल के उठा और बोला तुम दोनों भाई भी यार लेकिन अबनी बात मनीश पोरी नहीं कर पाया क्योंकि पीछे कोई नहीं था टीवी पे गाने की आवाज वापस आई और अपने कमरे का दर्वाजा खोल कर दीपक प्रतीक बाहर आए प्रतीक ने पुछा क्या भाई तू चिला क्यों रहा था मनीश ने जब बताया कि उसे लगा जैसे सोफे को उन दोनों ने पीछे से खीचा है तो प्रतीक ने कहा यार हम तो तेरे सामने ही निकले हैं कहीं इस घर में कुछ गड़बर तो नहीं मेरे ख्याल से न तू सोजा जाकता रहेगा तो और परिशान होगा कोई दिक्कत हो तो हमें आवाज दे देना मनीश अपने कमरे में गया तो लैप्टॉप निकाल कर इंटरनेट सर्फ करने लगा इंटरनेट पे ही उसने ऐसे वाकिय ढूले जहां लोगों ने अपनी आप बीती लिखी थी वहीं से पता चला कि किसी ने अपने बिस्तर पे सर की तरफ से उपर एक कील दिवार पर ठोकी थी जिसके बाद से ऐसी दिक्कते उसके साथ कभी नहीं हुई मनीश ने तुरन टूल बॉक्स निकाला एक लंबी कील निकाली और लगा हतोड़ी से उसके सर के उपर दिवार में ठोकने कील दिवार में ठोक कर मनीश टूल बॉक्स रखके बाथरूम में हाथ धोने गया और हाथ धोते धोते मनीश बाथरूम से बाहर आया तो उसकी आँखों ने जो देखा उसे देख मनीश का दिल किया एक कील अपने बदन में काड़ कर देखे कि वो जाग रहा था या सो रहा था उसके सामने दिवार में ठोकी हुई उसकी वो कील समीम पर पड़ी थी और दिवार से वो पोरी की पूरी इंट ही निकले हुई थी और दिवार से इंट इंट निकले हुई थी मनीश किसी तस्वीर की तरह वहीं खड़ा खड़ा देखता रहा हैरामी इतनी थी कि हिलना तो दूर पलके भी नहीं ज़क्ता पा रहा था मनीश एक कदम बढ़ा ही था जब पोरे कमरे में दिवार में लगी हर एक कील जमीन पर निकल के गिर्ती जा रही थी हर वो इन जिनमें कीले धसी थी वो सारी भी दिवार से नीचे एक एक करके गिर्ती जा रही थी मनीश की चीखें पोरे फ्लाट में गूज रही थी और यही चीखे सुनकर दीपक और प्रतीक दोड़ी दोड़े आए मनीश के कमरे में और एक कोने में किसी डरे हुए बच्चे की तरह घुट्णों में मूँ छुपाई बैठे मनीश को पगड़ के प्रतीक ने कहा मनीश, मनीश, क्या हुआ मनीश मनीश किसी बच्चे की तरह रोता हुआ अपना देखा हुआ कुछ बताता उससे पहले ही सामने के नजारे ने उसे और भी ज्यादा परिशान कर दिया क्योंकि जिस फर्ष पे सिमेंट, इंटे और कीले होनी चाहिए थी वो पूरा फर्ष बिल्कुल साफ सुथरा था एक धोल का जर्रा भी नहीं था कहीं किसी कोने में मनीश को प्रतीक ने उठाया और दीपक को इशारा किया दीपक ने भी मदद की और मनीश को दोनों अपने कमरे में ले गए और दीपक ने का कि भाई आज रात यहीं सोजा तू बहुत खबराया हुआ है यहां हम सब के बीच तुसरक्षित रहेगा और आराम से सो भी पाएगा मनीश को भी उन दोनों के साथ अब थोड़ी हिम्मत बन गई थी चुप चाप लेट गया कुछी देर में उसे नीम भी आ गई सोते सोते ही गर्मी में उल्जन होने लगी और पंखा भी तेज चलते चलते अचानल धीमा धीमा होते होते गुग गया और चर्मराने सा लगा मनीश एक तम से उठा तो अंधेरे में उसके माथे से कुछ टकराया कमरे के बाहर से आती हलकी रोशनी में मनीश ने जो देखा उससे एक बार फिर उसकी चीक हलक में ही अटक के रह गई पंखे से एक लाश लटक रहे जिसके पैरों से मनीश का सर टकराया था मनीश ने आखे मलकर वापस उपर देखा तो लाश लाश वहाँ नहीं थी मनीश उठकर पानी पीने गया और पानी पीते पीते ही उसने सुना इस बार क्या दिखेगा यहीं सोचता हुआ मनीश केचन में गया तो आज पहली बार सामने कुछ ऐसा दिखा जिससे उसे डर नहीं लगा बलकि रहत मिली सामने प्रतीक था मनीश को देखकर उसने पूछा तो मनीश ने उसे पंखे से लटकती लाश के बारे में बताया प्रतीक भी समझी रहा था कि इतनी देड़ से इतना कुछ हो रहा था तो मनीश का हाल ऐसा होना ही था उसने एक दम से बोला चल मनीश बैलकनी में एक सुट्टा मार के आते है मनीश भी मार गया दोनों गए और मनीश ने एक सिग्रिट चला के एक कश ही मारा था जब प्रतीक ने अचानक करतन से मनीश को पकड़ा और बैलकनी से बाहर हवा में ऐसा लटका दिया जैसे कोई वोई का भुतला था मनीश चीकता चिलाता मनीश अब तो आखिरकार जीने की उमीद छोड़ ही चुका था जब कहीं से जिंदगी का मसीहा बनके दीपक आया और बैलकनी से लटके हुए मनीश को किसी तरह खीच के उपर लाया मनीश से हाफते हुए खबराय हुए दीपक ने कहा अरे भाई तु पांगल हो गया क्या यहां से लटक के मरना है इतने रब तु यहां क्या कर रहा है मनीश गुसे में उसी पर पलट के चिलाया पांगल मैं नहीं हू पांगल देना भाई प्रतीग है उसी ने मुझे बारने की खोशिश की है हमारा भाई यह सब कर रहा है उसी ने मुझे बारने की खोशिश की है प्रतीग ने प्रतीग ने प्रतीग ने चौकने की बारी मनीश की ही थी, क्योंकि प्रतीक गहरी नीम में कमरे में सो रहा था। मनीश चुप चाप वहां से अपने कमरे में चला गया, और उसने दर्वाजे को बंद कर दिया। दीपक ने भी जब देखा कि किसी भी कमरे में सोए, दिक्कतें कहीं भी हो सकती है, उसने भी कुछ कहा नहीं। मनीश अपने कमरे में जाके लेटा, तो नजर दिवार पर उसी की लगाई, उस कील पर गई। अभी तक हुए इतने सवहादसों से, मनीश जैसे खुद से ही परिशान हो गया था। मनीमन उसने खुद से कहा, जब से ये कील ठोकी है, तभी से दिक्कतें शुरू ही है, अभी अभी निकाल के बहुर करता हूँ इससे। मनीश ने प्लायस निकाले और कील निकालने को जैसे ही आगे बढ़ा तो एक आवाज गुंजी। मनीश समझ गया था कि जो भी है वो नहीं चाहता कि ये कील दिवार में लगी नहीं। मनीश लगा कील को खीच कर दिवार से बाहर नकालने की कोशिश में। पूरी ताकत से कोशिश करके भी कील टस से मस नहीं हुई। और मनीश की हर बढ़ती कोशिश में वो आवाज और पढ़ती की। मनीश ने हार के हताड़ी वापस उठाई। और उसी से मार मार के अब कील निकालता वो। लेकिन पहला वार करते ही। मत में खानो इसे खाना। मनीश एक के बाद एक हताड़ी से वारता क्या। लेकिन वो कील कील नहीं निकली। मनीश ठक हार के नीचे उद्रा और बैठ के बैठे बैठे उसे अचानक कुछ शक हुआ। मनीश ने लैपटॉप आन किया और इंटरनेट पर छाटना शुरू किया। जैसे उसने दीपक और प्रतीक एक साथ लिखकर सर्च किया। उसके आखे रिपोर्ट पढ़के भटी की भटी रह गई। अब मनीश को सब समझा रहा था। तो तेरे सामने ही निकले हैं। इस घर में कुछ गरबर तो नहीं है। चल मनीश डालकरी में एक सुट्टा मार गया। दीपक और प्रतीक दोनों भाई तो थे। लेकिन प्रतीक प्रतीक चार साल पहले मर चुका था। मनीश ये सारी बातें अपने लैप्टॉप पे बढ़ ही रहा था। जब उसे अपने ठीक पीछे किसी की गर्म सांसों का एहसास हुआ। इससे पहले कि मनीश पलट कर देखता कि उसके पीछे कौन है। मनीश आज भी पुलिस फाइल्स में लापता है। रिपोर्ट्स के मताबिक उस फ्लैट में सिर्फ दो लड़के रहते थे। दीपक और मनीश। दीपक के खिलाफ कोई सबूत कहीं था ही नहीं। एफ फ्लैट ठाकुर साहिम ने किराये पर देने का एड पेपर में दिया। तो उनके पास एक फोन आया। फोन ठाया तो उधर से किसी ने कहा। मैंने पेपर में एड देखा कि आपको किरायदार चाहिए। मैं और मेरा भाई नया फ्लैट ठोन रहे है। कब दीखने आया आपका फ्लैट ? कब दीखने आया आपका फ्लैट ? मैं हूँ प्रवी और ये थी आज की एक कहानी ऐसी भी 93.5 Red FM पे New York Radio Festival 2015 का Best Innovation and Best Narration Category में Awarded Show एक कहानी ऐसी भी Season 3 Praveen Get Up